जब भी कोई फीमेल इगल अंडे देती है तो एक दो नई बलकि 3-4 अंडे देती है और उनमें से बच्चे भी निकल जाते हैं लेकिन जैसे ही बच्चे अंडे से 12 आते हैं तो वापस में ही लड़ने लगते हैं और ये लड़ाई कोई ऐसी वैसी लड़ाई नहीं होती बलकि जिन्दगी और मोत की लड़ाई होती है और मदर इगल भी बच्चों को लड़ता देक उन्हें नहीं रोकती और थोड़े समय बाद सारे बच्चे मर जाते हैं सिवा एक को छोड़कर वो भी वो जो सबसे ज़्यादा श्रोंग और हेल्थी होता है और इगल ऐसा इसलिए कर करते हैं क्योंकि वो मानते हैं कि जीने का अधिकार सिर्फ उसी को हैं जो सबसे ज़्यादा ताकतवार हैं क्योंकि इगल की जिन्दगी बहुत मुस्किल होती है और आसमान पर सिर्फ वाई इगल राज कर सकते हैं जो सबसे ज़्यादा ताकतवार हो और ऐसे इंफोर्मेट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें